हेलो नमस्कार everyone, welcome back to Foodies Food. तो आज की हम वीडियो बनाने वाले हैं बेहद ही स्पेशल, तो आप इसको लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो चलिए चलते हैं। आज हम बनाने वाले हैं मोटापे को दूर करने वाला एक स्पेशल ड्रिंक, जिसका नाम है एप्पल साइडर विनेगर ड्रिंक। तो इसको बनाना कैसे है, बेहद ही आसान है, कोई भी बड़ी ही आसानी से बना लेता है। और अगर आप मोटापे से परेशान हैं तो आप इसको अपने डेली रूटीन में ज़रूर शामिल करें। कोई भी बिना मेहनत के आप अपने मोटापे को दूर कर सकते हो, ज़्यादा कुछ नहीं करना, सिर्फ ये एक ग्लास मॉर्निंग में खाली पेट पीना होता है। इस ड्रिंक को कैसे बनाएं और कब पिएं, सारी जानकारी हम आपको इस वीडियो में देने वाले हैं, इसलिए आप वीडियो को पूरा देखें। तो चलिए अब इसको बनाना शुरू कर लेते हैं। इसको हम बनाने वाले हैं दो तरीके से, तो दोनों ही तरीके से ये बेहद ही आसानी से बन जाता है और दोनों ही तरीके से आपको अच्छा लगेगा। आपको जो भी तरीका अच्छा लगे उस तरीके से आप इसको बनाकर पी सकते हैं। तो सबसे पहले हमने लिया हुआ है एप्पल साइडर विनेगर, ये फ़िल्टर्ड है, अनफिल्टर्ड भी आता है, तो जो भी आपके पास विनेगर है आप वो यूज़ कर सकते हैं। एप्पल साइडर विनेगर बेहद ही हेल्दी होता है, ये हमारे फैट को बर्न करने में बहुत ही हेल्पफुल होता है। तो सबसे पहले मैंने लिए हुए हैं दो ग्लास और इनमें मैंने नॉर्मल पानी भर लिया है। ये पानी ना ही गर्म है ना ही ठंडा है, नॉर्मल टेम्परेचर का पानी है। और अब अगस्त शुरू हो गया है, आज तीन अगस्त है आई थिंक, नहीं सॉरी आज सेकेंड अगस्त है। तो मौसम अच्छा है, ना ही गर्मी है ना ही सर्दी है। लेकिन अगर आप इसको सर्दियों में बनाकर पीना चाहते हो तो आप इसको हल्का पानी को गर्म कर लें। लेकिन अब मौसम अच्छा है, ना ही गर्म है ना ही ठंडा है, तो आप नॉर्मल पानी लें। तो अब इसमें हम डालेंगे एक एक ढक्कन विनेगर, एप्पल विनेगर। और अगर आपके पास अनफिल्टर्ड विनेगर है तो आप इसको यूज़ करने से पहले बॉटल को थोड़ा सा हिला लें, ताकि जो अच्छे से इसके जो तत्व होते हैं इसके अंदर वो सारे मिल जाएं। तो ये फ़िल्टर्ड है तो हम इसको ऐसे ही यूज़ कर लेंगे। अब हम इसमें एक एक ढक्कन विनेगर डालेंगे। एप्पल साइडर विनेगर हमारी जो फैट होता है पेट का, उसको बर्न करने में बहुत ही हेल्पफुल होता है और भी काफ़ी सारे इसमें बेनिफिशियल है हमारी हेल्थ के लिए। तो एक एक ढक्कन हमने विनेगर डाल दिया है। अब इसको घोल लेंगे। तो नॉर्मली एक टाइप का जो एप्पल साइडर विनेगर है वो बन चुका है। आप चाहें तो इसको ऐसे ही पी सकते हैं मॉर्निंग में खाली पेट, और इसके बाद आप 30 मिनट तक बिल्कुल भी कुछ भी नहीं खाएं। और दूसरा टाइप है, आप विनेगर डालने के बाद आधा ढक्कन सॉरी आधा सा नींबू डाल लें।
आधा सा नींबू निचोड़ लें और उसमें एक चम्मच या आधा चम्मच शहद भी मिला सकते हो, उससे इसका टेस्ट और भी अच्छा हो जाता है। तो लीजिए, दूसरे तरीके से भी हमने एप्पल साइडर विनेगर बना लिया है। दोनों ही तरीके से बनाना बेहद ही आसान होता है और दोनों ही तरीके से बेहद ही फ़ायदेमंद होता है हमारी हेल्थ के लिए। तो आप इसको मॉर्निंग में ज़रूर बना कर पिएँ। आधा घंटे तक कुछ भी नहीं खाएं। अगर आप इसको मॉर्निंग में नहीं लेना चाहते हैं तो शाम को भी आप इसे खाली पेट ले सकते हैं, लेकिन उसके बाद कम से कम आधा या एक घंटा कुछ भी ना खाएं। हो सके तो पॉसिबल एक घंटे तक कुछ भी ना खाएं, लेकिन आधा घंटा तो आपको बिल्कुल भी कुछ नहीं खाना है। तो दोनों ही तरीके से एप्पल साइडर विनेगर तैयार हो गया है। वीडियो कैसी लगी आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। लाइक करें, फ्रेंड्स को शेयर करें और सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल भी ना भूलें। बेल आइकन को दबाएं। फिर मिलेंगे हम एक और अच्छी सी टेस्टी सी हेल्दी सी रेसिपी के साथ। तब तक ले bye bye and take care. Recipe से रिलेटेड अगर आपके कोई भी डाउट्स हैं तो आप वो हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं। Bye bye, take care.